Welcome students, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे उस चैनल Ooplar guru पे। बात करने वाले हैं magadh University के स्टूडेंट्स के बारे में। स्टूडेंट्स आपको बता दें यहाँ पे जो भी यहाँ पे छात्र छात्राएं हैं सेशन 19-22 के हों या फिर सेशन 18-21 के, यानी कि जो भी स्टूडेंट्स रिजल्ट्स का वेट कर रहे हैं, फाइनली एक बहुत बड़ा अपडेट यहाँ पे सामने आया है magadh University से। तो स्टूडेंट्स वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, खासकर अगर आप रिजल्ट्स का वेट कर रहे थे, क्योंकि बहुत वक्त से छात्रों का प्रदर्शन चल रहा था और यहाँ पे इंतज़ार करने के बाद कई प्रदर्शन हुए, उन सब का क्या यहाँ पे निकल के आया है रिजल्ट वो आप लोग को यहाँ पे बताने वाले हैं। और कब तक आप लोग अपना रिजल्ट देख सकते हैं और कैसे देखिएगा आप लोग अपना रिजल्ट, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं सर रिजल्ट नहीं आया, इस कारण से बहुत कुछ नहीं हो पा रहा है। जैसे कि अभी आपका 22 में आप लोग का फाइनल रिजल्ट का वक्त यहाँ पे आ जाना चाहिए था। तो सभी स्टूडेंट्स को बता दें कि जैसा कि आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे, और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल पे magadh University से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। अगर अभी तक नहीं जुड़े हुए हैं तो जुड़ जाए, नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को। तो स्टूडेंट्स आपको बता दें कि जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हेडिंग एमयू में जल्द जारी होगा स्नातक के छात्रों का रिजल्ट, और ये बताया गया है कुलपति के द्वारा, यानी कि कुलपति is the head of Magadh University. और आप लोग जैसा कि नीचे देख सकते हैं, और ये जो स्टेटमेंट आई है बहुत सारे प्रदर्शन के बाद आई है, यानी कि छात्रों, उन छात्रों को धन्यवाद करना चाहिए आप सभी स्टूडेंट्स को जिन्होंने, जिन थोड़े से छात्रों ने प्रदर्शन किया है। और यहाँ पे magadh University जो चीज़ों को नहीं देख रहा था, फाइनली उसके ऊपर यहाँ पे magadh University का ध्यान आकर्षित किया। जैसा कि देख सकते हैं magadh University के कुलपति प्रोफेसर आर के सिंह ने कहा कि छात्रों के स्नातक सेकेंड ईयर का रिजल्ट समय पर जारी किया जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। यानी कि सेकेंड ईयर सेशन 18-21 डेढ़ महीने पहले ही रिजल्ट को लेकर बैठक की गई और छात्रों का रिजल्ट जल्द जारी करने का निर्देश दिया। देखिए आप लोग का एग्जाम जो है वो ओ एम आर शीट पर हुआ था, आप सभी स्टूडेंट्स को पता है ओ एम आर शीट पर एग्जाम हुआ था, जिसका कि रिजल्ट एक सप्ताह में ही आ जाता है, लेकिन छः महीने का वक्त से ज़्यादा हो गया है। कुछ तकनीकी समस्या इसको लेकर आई, जिस, जिसके लीगल को भी देखा जा रहा है और बीच का रास्ता निकालने का प्रयास किया जा रहा है। तो आप लोग स्टूडेंट्स देख रहे हैं कि यहाँ पे दोबारा से बातचीत जो है, दोबारा से जो यहाँ पे 18 21 और 19 22 के ऊपर जो एक्शन है वो शुरू हो चुका है। आप लोग जो भी स्टूडेंट्स रिजल्ट्स का वेट कर रहे हैं, फाइनली अब कम से कम स्टूडेंट्स आप लोग को 1 वीक यहाँ पे, क्योंकि जैसा कि देख सकते हैं magadh University द्वारा को-, कोई फाइनल डेट जारी नहीं किया गया, जैसा कि देख सकते हैं। लेकिन magadh University ऐसा यूनिवर्सिटी है कभी भी कुछ भी जारी कर सकता है बिना नोटिफिकेशन के, और ऐसा भी बहुत बार देखा गया, क्योंकि आप लोग का जिस चीज़ का रिजल्ट अभी आने वाला है, यही रिज़ल्ट इसी का जब एग्ज़ाम हो रहा था तो एग्ज़ाम का भी कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया था। एग्ज़ाम का भी डायरेक्ट शेड्यूल एकदम, अ, अ, जो उसका रूटीन है वो सभी के सभी स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे ऑनलाइन जारी कर दिया गया था, बिना किसी निर्देश के, बिना किसी पहले से नोटिफिकेशन के। तो सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे देख सकते हैं, उन्होंने कहा कि Magadh University में फुल फ्लेड चार्ज में नहीं है। जैसे कि आप लोगों को पता है पिछले कुछ वक्त से यहाँ पे Magadh University के इंटरनल कुछ मैटर चल रहे हैं, जिसके कारण से Magadh University का जो स्टूडेंट्स के ऊपर ध्यान है वो यहाँ पे बहुत ही कम है। लेकिन फाइनली आप लोग को कम से कम एक वीक का और वेट करना है और सभी के सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे कम से कम तो पाँच से छः मई तक का वेट करें, कम से कम पाँच से छः मई तक का इतना वक्त वेट किया है। और फाइनली बहुत सारे प्रदर्शन के बाद कुछ ना कुछ यहाँ पे सामने आया है। सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे पाँच से छः मई तक का वेट करें, आप लोग का रिजल्ट जो है वो फाइनली जारी कर दिया जाएगा। और बहुत सारे स्टूडेंट्स फाइनली एडमिशन ले चुके हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है तो अपने अपने कॉलेजेस में जाके ज़रूर एक बार पता करें, क्योंकि पार्ट वन के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका पार्ट टू में एडमिशन हो चुका है और पार्ट टू के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका पार्ट थ्री में एडमिशन हो चुका है। अगर आपके कॉलेज में नहीं हुआ है और या फिर शायद आपने अगर कॉलेज विजिट नहीं किया है तो आप लोग अगर ये सोच रहे हैं कि रिजल्ट आने के बाद एडमिशन होता है तो स्टूडेंट्स आप लोग को एक बार कॉलेज ज़रूर विजिट करें, क्योंकि साठ सत्तर परसेंट स्टूडेंट का एडमिशन अगले सेशन में हो चुका है रिजल्ट आने से पहले। तो इसके ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे कि सर अगर फेल हो गया कोई स्टूडेंट्स या कुछ हो गया तो जो रिजल्ट जो एडमिशन होता है उसका क्या, यानी कि अगर पहले से फेल हो गया तो अगले सेशन में तो हो जाएगा नहीं, लेकिन आप लोग का एडमिशन पहले से हो चुका है। तो इसके ऊपर भी एक डिटेल से वीडियो आने वाली है, सभी के बारे में बात करने वाले हैं। खासकर अगर अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है तो एडमिशन जाके ले लें, क्योंकि जो भी चीज़ ऑफलाइन चल रही है वो सभी के सभी चीज़ें कॉलेजेस में चल रही है और कॉलेजेस खुले हुए हैं। आप लोग जाके स्टूडेंट्स एक बार कॉलेज में जाके ज़रूर मिले जिनका जिनका एडमिशन नहीं हुआ है। सेशन उन्नीस बाईस में पार्ट टू का एडमिशन, सेशन अट्ठारह इक्कीस में पार्ट थ्री का एडमिशन। मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट अपडेट के साथ। जैसी कोई भी लिंक्स एक्टिवेट होते हैं उसके साथ इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। कोई क्वेश्चन है जो कि पूछना चाहते हैं ज़रूर पूछ सकते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। वीडियो लाइव देख रहे हैं तो लाइव चैट में आप लोग अपना कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो को शेयर कर दें, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और हमारे टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाएँ। वहाँ पे और भी कई सारे आपको स्टूडेंट्स देखने के लिए मिलेंगे जो कि लगातार अपडेटेड है अपने कॉलेजेस से, अपने प्रोफेसर से। तो जो भी चीज़ होती है आपको हमारे टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप में देखने के लिए मिलता है, जाके जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाए। दोनों का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। और अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी ज़रूर जुड़ जाए। नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को ताकि कोई भी अपडेट आपसे कभी मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जैसे कोई भी अपडेट magadh University द्वारा जारी किया जाता है आपके लिए, उसके साथ तब तक के लिए नमस्कार।